नमस्कार दोस्तों, welcome to home plan for you. आज हम जो plan डिस्कस करेंगे उसका साइज है 20 फीट इंटू 25 फीट, यानी कि 500 स्क्वायर फीट। इसमें आपको मिल जाता है 1 BHK। इसका एस्टिमेट जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए। हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट आपको दिखाएंगे। इसमें आपका सीमेंट कितना खर्च होगा, ग्रावेल कितना खर्च होगा, ये सब जितना खर्च होगा, आपको क्या क्या कहाँ पर मटेरियल लगेगा, सब आपको हम बताएंगे एंड में इसका एस्टिमेट। इस plan में जो आपका फेसिंग है, आपका साउथ फेसिंग है। यहाँ पर आपका मेन गेट के सामने आपको एक लिविंग स्पेस मिल जाता है। इस साइड आपका वेस्ट हो जाएगा और इस साइड आपका साउथ ईस्ट पर आपको एक किचन मिल जाता है जो कि वास्तु के हिसाब से है। यहाँ पर हो जाता है आपका एक टॉयलेट। यहाँ पर आपको मिल जाता है एक बेहतरीन सा बेडरूम। बेडरूम के साइड में आपको मिल जाता है आपका एक इनर स्टेयर। इस साइड है आपका नॉर्थ है। ऐसे इसका विड्थ है आपका 20 फीट और ऐसे इसका लेंथ है आपका 25 फीट। ऐसे यहाँ पर ईस्ट है और इस साइड आपका वेस्ट हो जाएगा। दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि मैं आगे इसका इंटीरियर, इसका डिटेल साइज, इसका कॉलम का प्लेसिंग और इसका डिटेल एस्टिमेट आपको दिखाऊंगा। आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कुछ भी डाउन नहीं रहेगा दोस्तों। और प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूँ मुझे ज़रूर सपोर्ट दे। आप बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और आप चैनल को जितना पारे शेयर ज़रूर करें दोस्तों, इस वीडियो को जितना पारे प्लीज़ दोस्तों। और आप सब्सक्राइब नहीं करें दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मुझे ज़रूर सपोर्ट दे। ये आपका आज का जो 20 × 25 फीट का house plan है उसका फुल व्यू। अभी हम देखेंगे आज का जो है small house plan है जो कि आपका 1 BHK है उसका इंटीरियर। हम इंटीरियर में देखते हैं कि आप घर बनाने के बाद क्या क्या कहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, एक ओवरऑल व्यू देते हैं, क्योंकि स्पेस मैनेजमेंट के लिए दोस्तों ये आपका साउथ है। साउथ का सामना आपको जो कि साउथ फेसिंग house हो जाएगा। यहाँ पर भी आपका मेन गेट का लेफ्ट साइड कॉर्नर पर यहाँ पर आपका टीवी यूनिट दे सकते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हम यहाँ पर एक टीवी यूनिट दिए हैं दोस्तों। और यहाँ पर जो आपको सोफ़ा मिल जाता है, सोफ़ा का टेबल ये है आपका। यहाँ पर हम 2 सीटर का एक सोफ़ा, यहाँ पर एक 3 सीटर का सोफ़ा, यहाँ पर एक 1 सीटर का सोफ़ा हो जाएगा। इसमें जो आपको एक किचन मिल जाता है, किचन का ये आपका स्लैब, स्लैब के ऊपर दिया आपका एक स्टोव और स्लैब का इसी कॉर्नर पे दिया आपका एक सिंक दोस्तों। और इसी कॉर्नर पे हम स्पेस छोड़े हैं, स्लैब नहीं दें क्योंकि यहाँ पर फ्रिज रखने के लिए स्पेस छोड़े हैं और यहाँ पर एक फ्रिज भी रखे हैं दोस्तों। इसमें जो आपको इसी plan में आपको जो कॉमन टॉयलेट मिल जाता है, कॉमन टॉयलेट पर हम डोर के सामने यहाँ पर दिया आपका एक वॉश बेसिन और आउटर वॉल पर हम यहाँ पर दिया आपका एक कमोड और डोर का राइट साइड जो कि इसी वॉल है हम यहाँ पर दिया आपका एक किचन दोस्तों। इसमें जो आपको बेहतरीन सा एक बेडरूम मिल जाता है। बेडरूम पर हम डोर के सामने हम यहाँ पर दिया आपका एक मिरर यूनिट, यहाँ पर हो जाए आपका एक सोफ़ा और डोर का लेफ्ट साइड पे हम दिए आपका एक वेडड्रॉप और आउटर वॉल पर फेस करके हम दिए आपका एक बेड दोस्तों। यहाँ पर हो जाएगा विंडो जो कि वेंटिलेशन के लिए अच्छा हो जाएगा।
तो इसी पर आपको एक स्टेयर रूम मिल जाता है। स्टेयर रूम जो इनर स्टेयर रूम हो जाता है यहाँ पर, इसका ऑफ ऐसे हो कि आप यहाँ पर लैंडिंग कर देंगे दोस्तों। इस साइड हो जाता है आपका नॉर्थ, इस साइड आपका हो जाता है ईस्ट, ये वास्तु के हिसाब से हुआ है, और ये साइड हो जाता है आपका वेस्ट दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी चैनल पे आपके कमेंट के साइज के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। बेल आइकन को प्रेस कर दें क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को जितना पर शेयर जरूर कीजिए। आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों शेयर जरूर कीजिए। आप बिल्कुल सपोर्ट नहीं दे रहे हैं, प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट दीजिए, आपको रिक्वेस्ट करता हूँ। प्लीज़ दोस्तों ये आपका इंटीरियर का फुल व्यू। हम आगे इसका डिटेल साइज एंड इसका डिटेल एस्टिमेट, इसका कॉलम का प्लेसिंग, ये सब देखेंगे, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपको कुछ भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों, ये मेरा गारंटी है आपको। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो 20 × 25 फीट का house plan है उसका डिटेल साइज। इस साइड आपका साउथ हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका मेन गेट, ये मेन गेट है आपका 4 फीट 6 इंच का। यहाँ पर आपको लिविंग रूम मिल जाता है, लिविंग रूम का लेंथ है आपका 12 फीट एंड विड्थ है आपका 11 फीट 5 इंच। इस साइड हो जाएगा आपका वेस्ट साइड, ये कॉलम हो जाएगा आपका 9 इंचेस का, ये कॉलम हो जाएगा 9 इंचेस का, ये कॉलम भी हो जाएगा आपका 9 इंचेस का। इसमें जो आपको किचन मिल जाता है, किचन का लेंथ है आपका 7 फीट एंड विड्थ है आपका 6 फीट 6 इंच। जो किचन पर आपको एक विंडोज मिल जाता है वेंटिलेशन के लिए, ये आपका 3 फीट का है। जो किचन का डोर है आपका ये भी 3 फीट का हो जाएगा। ये किचन का जो स्लैब है ये इसका विड्थ है आपका 25 इंचेस और जो स्लैब का हाइट है फ्लोर लेवल से ये आपका 32 इंचेस और ये वाल हो जाए आपका 5 इंचेस का, जो कि पार्टीशन वाला हो जाएगा दोस्तों। इसमें जो आपको कॉमन टॉयलेट मिल जाता है उसका लेंथ आपका 7 फीट एंड विड्थ है आपका 4 फीट 6 इंच। यहाँ पर जो वेंटिलेशन के लिए हम दिए आपका ये 1 फीट 4 इंच का हो जाएगा और टॉयलेट पर जो डोर है आपका ये 32 इंचेस का हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका 5 इंचेस का वाल। यहाँ पर जो आपका कॉलम हो जाएगा ये आपका 9 इंचेस का, ये हो जाएगा 9 इंचेस का और ये हो जाएगा आपका 9 इंचेस का दोस्तों। इसमें जो आपका बेडरूम मिल जाता है उसका लेंथ है आपका 11 फीट 4 इंच एंड विड्थ है आपका 10 फीट। यहाँ पर जो वेंटिलेशन के लिए एक विंडोज़ दिए हैं आपका ये 3 फीट का हो जाएगा। ये जो डोर है आपका ये आपका 40 इंचेस का हो जाएगा और यहाँ पर जो आपका गैप है आपका ये 4 फीट का हो जाएगा। इसमें जो आपको स्टेयर मिल जाते हैं, स्टेयर का जो रूम है उसका इनर स्टेयर का उसका लेंथ आपका 11 फीट 4 इंच एंड विड्थ आपका 8 फीट 6 इंच। जो स्टेयर का राइजर है वो आपका 7 इंचेस है और जो स्टेयर का ट्रेड है आपका वो 10 इंचेस है। यहाँ पर जब एक जो कॉलम हो जाएगा ये 9 इंचेस का कॉलम हो जाएगा दोस्तों। इस साइड हो जाएगा आपका नॉर्थ, इस साइड हो जाएगा आपका ईस्ट और इस साइड हो जाएगा वेस्ट और इस साइड हो जाएगा आपका साउथ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए, क्योंकि मैं आपको फ्री में house plan प्रोवाइड करता हूं दोस्तों। और कमेंट करके ये बताएं कि आपको plan कैसा लगा और आपको कौन सा साइज़ का plan चाहिए और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा। हम आगे इसका एस्टिमेट देखेंगे, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये है आपका डिटेल साइज़ का फुल व्यू, डिटेल साइज़ का फुल व्यू।
अभी हम देखेंगे आज का जो plan का इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 4,22,500, लेबर चार्ज हो जाएगा आपका 1,62,500, इंजीनियर चार्ज हो जाएगा आपका 65,000। प्लीज़ दोस्तों आपका चैनल HomePlan 4U को जरूर सब्सक्राइब करें और यहाँ पर जो बेल आइकन होगा यहाँ पर प्रेस कर दे। ये प्रेस कर देने से ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों, और मुझे सपोर्ट देने के लिए ज़रूर वीडियो को शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं आप शेयर प्लीज़ ज़रूर कीजिए और हमें फॉलो भी कर सकते हैं। हम सभी सोशल मीडिया पर हैं दोस्तों। हमें इसका जो डिस्क्रिप्शन का लिंक है इसका मैं दे दिया हूँ इसका जो सोशल मीडिया का। और प्लीज़ दोस्तों हमें ज़रूर सपोर्ट दे। यहाँ पर जो आपका सीमेंट के लिए कॉस्ट हो जाता है वो आता है आपका 71,500, सैंड के लिए हो जाता है आपका 26,000, एग्रीगेट के लिए हो जाता है आपका अप्रोक्सीमेटली 32,500, स्टील के लिए हो जाता है आपका 97,500, ब्रिक्स के लिए हो जाता है आपका 45,500, टाइल्स वर्क के लिए हो जाता है आपका 26,000, प्लम्बिंग वर्क के लिए हो जाता है आपका 19,500, इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए हो जाता है आपका 19,500, सैनिटरी पर्पज़ के लिए मटेरियल कॉस्ट हो जाता है आपका 16,250, डोर विंडोज के लिए हो जाता है आपका 19,500, पेंटिंग वर्क के लिए हो जाता है आपका 29,250, extra work safety purpose material के लिए हम रखे हैं 19,500, आप इससे ज़्यादा रखिएगा दोस्तों। और टोटल मिलाकर अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है आपका 6,50,000। ये अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट इसलिए कि ये आपका कौन सा मटेरियल का क्वालिटी यूज करेंगे उसके ऊपर डिपेंड करेगा, और आपका लोकेशन का जो कि रेट होगा, लेबर चार्ज डिफरेंट होगा, उसके ऊपर ये डिपेंड करेगा, इसलिए ये अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है दोस्तों। ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट का फुल व्यू। आज का जो plan है उसका PDF आपको फ्री में मिल जाएगा, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमें लिंक दे दूंगा, आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो पे। Thank you दोस्तों।